कि आप पूरा का पूरा मेरा पढ़ाया हुआ कंटेंट पढ़ के गए होंगे और हो सकता है किसी एग्जाम में एक भी सवाल नहीं मिला होगा।
और जीएस वास्ट बहुत है सर, जीएस में ना सबसे ज़रूरी चीज़ है पेशेंस।
अच्छा, जैसे आपने तैयारी जब करना शुरू किया और इतने सारे एग्जाम निकाले, तो आपके अकॉर्डिंग जीएस पढ़ने का बेहतर तरीका क्या हो सकता है?
अगर जैसे होता है क्या सिलेक्शन निकल जाएगा लेकिन बहुत अच्छी रैंक चाहिए ना, तो जीएस के मार्क्स बहुत ज़रूरी है।
और जीएस का कितना इंपॉर्टेंस या कितना रोल था आपके सिलेक्शन में? सनी चौधरी, सनी मेरे भाई, सबसे पहले तो बहुत बहुत मुबारकबाद यार आपको।
Thank you sir.
SSC CPO में आप रैंक थ्री लेके आए हैं ऑल इंडिया, और मुझे ऐसा लगता है कि रैंक थ्री मेरे हिसाब से कि आप टॉपर ही हैं भाई। मुझे ऐसा लगता है कि चाहे रैंक चार हो, पाँच हो, दस हो, जो शुरुआती दस बीस बच्चे होते हैं वो सारे शायद टॉपर्स होते हैं।
होते हैं सर,
और सबसे बेहतरीन बात आपकी मुझे लगी कि यार आपने चौबीस चौबीस एग्जाम्स क्वालिफाई करे, और डेफिनेट सी बात है उसमें जीएस का भी कहीं ना कहीं योगदान ज़रूर रहा होगा, है ना।
बहुत इंपॉर्टेंट रोल है
और मैं ये जानना चाहता हूँ कि भाई जब आप जीएस की तैयारी करते हैं, जब आप जीएस पढ़ते हैं, तो उसमें कितना पेशेंस लेवल हमें चाहिए होता है, कितना धैर्य हमें रखना होता है, क्योंकि ऐसा भी हुआ होगा कि आप पूरा का पूरा मेरा पढ़ाया हुआ कंटेंट पढ़ के गए होंगे और हो सकता है किसी एग्जाम में एक भी सवाल नहीं मिला होगा, या ऐसा हो सकता है कि आपने सारे के सारे सब्जेक्ट्स करे होंगे जीएस के और एक आध एग्जाम में ऐसा भी हुआ होगा कि कोई सब्जेक्ट आपका नहीं पूछा गया होगा, लेकिन वो अगले एग्जाम में फिर आपको देखने के लिए मिला। क्योंकि भाई आपको 24 एग्जाम्स तो क्वालिफाई करने का एक्सपीरियंस है, जिसमें आप छः फाइनल सिलेक्शन भी ले चुके हो। तो मैं चाहता हूँ कि आप बताओ कि यार आपकी जो जीएस की जर्नी थी ना वो कैसी रही और जीएस का कितना इंपॉर्टेंस या कितना रोल था आपके सिलेक्शन में।
सर। जीएस हर एक पेपर में आती है। हाँ। सीडीएस किया है मैंने, सीडीएस में लाइक पूरा खेल जीएस का बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद सीजीएल, सीएचएसएल, सीपीओ, जीएस, अब मेंस में भी सीजीएल, मेंस में हर चीज़ में जीएस का रोल है। सर स्टार्टिंग में ना जैसे मैंने थोड़ा बुक्स वगैरह से सोचा था कि बुक्स से कवर कर लूँगा, लेकिन फिर मुझे समझ आया कि कोचिंग करनी ही पड़ेगी। एक बार ना लाइक होता ना गाइडेंस मिल जाएगी, ओके हिस्ट्री को इस वे में करना है, क्योंकि हर चीज़ बहुत वास्ट है। अगर आप खुद से उठाने की कोशिश करो ना तो सब कुछ बहुत वास्ट है, लेकिन होता ना कि टीचर आपको पर्टिकुलर गाइड करता है, आपको इतना ही करना होता है इस चीज़ के लिए। सर वो चीज़ ज़रूरी थी, तो सर उस टाइम सही गाइडेंस मिली। और जीएस का सर हो सकता है जैसे मान लो आप कह रहे हो हिस्ट्री, कोई क्वेश्चन मान लो इस पेपर में नहीं आया सर, वैसे तो चांसेस ऐसे नहीं रहते हैं, जैसे आपने हिस्ट्री करवाई है तो हो सकता है एंशिएंट का नया मेडिवल का आ जाएगा या मॉडर्न का आ जाएगा, कुछ ना कुछ तो आएगा उसका।
ठीक ठीक,
इन केस नहीं भी आता है ना सर, जीएस बार बार आती है। मैंने आपका एक सिंगल क्वेश्चन तीन पेपर में देख रखा है सर, तो क्वेश्चन आते ही आते हैं, ऐसा नहीं है कि आएगी।
ओके।
जीएस सर बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। आप हिस्ट्री हिस्ट्री को उठा लो, हिस्ट्री हर पेपर में आती है, ऐसा सिंगल पेपर ही नहीं हुआ जिसमें जीएस आ रही है और फिर वो हिस्ट्री ना डाल रहे। हिस्ट्री का एक क्वेश्चन तो रहेगा ही रहेगा उसमें। जियोग्राफी देख लो, जियोग्राफी का क्वेश्चन रहेगा, पॉलिटी का रहेगा। और जीएस वास्ट बहुत है सर। जीएस में ना सबसे ज़रूरी चीज़ है पेशेंस। पेशेंस क्यों चाहिए? स्टार्टिंग में ऐसा लगता है कि ओके जीएस सिर्फ 25 क्वेश्चन आने हैं, पर इसके लिए टॉपिक इतना सारा पढ़ना है और इतना सारा सिलेबस पढ़ना है, पर आपकी रैंक डिसाइड ही जीएस करती है। अगर जैसे होता है क्या सिलेक्शन निकल जाएगा लेकिन बहुत अच्छी रैंक चाहिए ना, तो जीएस के मार्क्स बहुत ज़रूरी है। जैसे मैं सीपीओ की एग्जांपल देता हूँ, तीनों मैंने फिफ्टी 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 भी ले लिए तो वन फिफ्टी हुए ना। उसके बाद जो असली बच्चों के नंबर होते हैं ना, वो जिनको रैंक लेके आनी है, जो बहुत अच्छे डीपी निकालते हैं, उनके रहते हैं one seventy five, one eighty की रेंज में, वन सेवेंटी प्लस प्लस रहते हैं सर, ठीक है। तो वन मुझे one eighty five for example one eighty five score लेके आना है तो मुझे थर्टी फाइव नंबर चाहिए जीएस में, और उसके लिए सर आपको पेशेंस चाहिए। वो जीएस धीरे धीरे आप बिल्ड करते हो, आपने हिस्ट्री बिल्ड की, जियोग्राफी की, पॉलिटी की, सब कुछ पढ़ना पड़ता है। एक पर्टिकुलर ये नहीं है कि मैं एक टॉपिक जीएस का ये पढ़ लूँ इससे पूरी जीएस हो जाएगी, ऐसा नहीं होने वाला है।
तो आपको लगता है कहीं ना कहीं कि ज़्यादातर जो कैंडिडेट्स होते हैं वो जीएस में लैक करते हैं, या आप कह सकते हो कि यार मैथ, रीजनिंग और इंग्लिश में तो वो स्कोर कर लेते हैं क्योंकि वो बहुत ज़्यादा रेगुलरली उसकी तैयारी कर रहे होते हैं, लेकिन भीड़ से अलग होने के लिए, रैंक में ऊपर उठने के लिए फिर हमें जीएस की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि जीएस डिसाइड करता है कि, क्योंकि मैंने देखा है कि बच्चों के सिलेक्शन भी हैं, उनके रैंक्स भी हैं, लेकिन वो फिर भी यही कहते हैं कि सर हमें जीएस में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आती थी। तो आपको ये लगता है कि भाई जीएस अगर हमारी अच्छी होगी तो डेफिनेट सी बात है हम रैंक में बहुत ऊपर पहुँच जाएंगे?
बिल्कुल सर, जीएस आपकी रैंक डिसाइड करती है पूरी तरह से।
तो सनी, जैसे जीएस आप लोग ऑफलाइन पढ़े हुए हो, ऑनलाइन भी पढ़े, एक क्लास लिए कभी?
हाँ जी सर। ऑनलाइन सर यूट्यूब वगैरह से देखा मैंने थोड़ा।
अच्छा ठीक है। तो आ, अगर हम पढ़ाई के टाइम पे कंसंट्रेशन की बात करेंगे तो कहाँ ज़्यादा बेटर फील होता था, ऑनलाइन या ऑफलाइन?
सर जीएस ना मुझे लग रहा है ऑनलाइन तो शायद बच्चे ध्यान भी नहीं दे पाएंगे, ऑफलाइन में आप सही रहता है, वो फोकस सा बना रहता है कि ओके ये हो रहा है अभी क्लास में, और सर इंटरेस्टिंग भी लगता है ना, लाइक सामने टीचर पढ़ा रहा हो तो सामने से मान लो मैं उसी हॉल में बैठा हूँ जहाँ पढ़ा रहे हो उस टाइम, तो आप एक स्टोरी सी बना के बताते हो चीज़ों की, या ज्योग्राफी है या हिस्ट्री है, कुछ भी सब्जेक्ट है, उसमें थोड़ा कनेक्शन ज़्यादा फील होता है उस टाइम आपको।
अच्छा, जैसे आपने तैयारी जब करना शुरू किया और इतने सारे एग्जाम निकाले तो आपके अकॉर्डिंग जीएस पढ़ने का बेहतर तरीका क्या हो सकता है? जैसे अगर आजकल ट्रेंड चल रहा है ग्रेजुएशन के बाद में कोई नया स्टूडेंट तैयारी करने के लिए आया और नंबर ऑफ यूट्यूब पे आपको चैनल मिल जाएंगे, बहुत सारे टीचर ऐसे मिल जाएंगे जो सीधा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उठाया और क्वेश्चन का आंसर बता रहे हैं और वो ऑप्शन को सॉल्व करके, और स्टूडेंट को ये भी लग रहा है कि ये तैयारी हमारी बहुत बड़े स्तर की तैयारी हो रही है, इससे हमारा बहुत अच्छा खासा जीएस का सेक्शन तैयार हो जाएगा। इस चीज़ पे आपका क्या कहना है?
सर जीएस ना एक एंडलेस सब्जेक्ट है, ऐसा नहीं है कि मान लो मैं पीवाईक्यू पढ़ रहा हूँ तो मुझे ऐसा लगेगा वाह मेरे पास तो बहुत सारा कंटेंट हो गया, मैं जीएस कर लूँगा, ऐसा कुछ भी नहीं होगा सर। सबसे बढ़िया रहती है आप एक कोई भी स्पेशल बैच ले लो जीएस का जिसमें सारे सब्जेक्ट की होलिस्टिक कवर हो, ठीक है, जब उसमें अपना हिस्ट्री भी है, पॉलिटी भी है, ज्योग्राफी हो रहा है, साइंस वगैरह सब कुछ करवा रहे हो लोग उसमें, आप उसको अच्छे से कर लो पूरा। उसके बाद सर आपको लगता है कि हाँ मेरे क्वेश्चन नहीं हो रहे हैं, कुछ कमी हो रही है, तो सर आप उसके बाद थोड़ा सा और ब्रशअप कर लो चीज़ों को, कोई बुक वगैरह एक्स्ट्रा कुछ सोर्स फिर देख लो, पर पहले सर आपको ना पर्टिकुलर एक टीचर से सारा चीज़ पढ़ना चाहिए।
मतलब पहले थ्योरी कंप्लीट करनी पड़ेगी, उसके बाद में प्रैक्टिस करेंगे तो फिर उसमें हमें ये भी आइडिया लग पाएगा कि भाई कितनी और जरूरत है। और डायरेक्ट अगर हम एमसीक्यू क्वेश्चंस पे जा रहे हैं तो फिर वहां तो फिर आप कितने भी करते चले जाओ, वहां पे आपको ये पता ही नहीं लग पाएगा कि कितना और करने की जरूरत है।
कुछ हाँ सर, कुछ नहीं पता चल पाएगा उसमें।
अच्छा, जब आप तैयारी कर रहे थे तो सारे कंप्लीट नोट्स बनाए थे आपने?
हाँ सर, मैं नोट्स बनाया।
क्लासेस रेगुलर करते थे, बीच में गैप भी होता था?
रेगुलर नहीं सर, रेगुलर ही की मैंने क्लासेस।
अच्छा, मैं अगर अपने पर्टिकुलर सब्जेक्ट की बात करूंगा तो शायद आपके बैच में जब पढ़ाया होगा तो मैप वगैरह का यूज किया था?
सर मैप हुआ होगा, लेकिन मतलब सर जैसे क्या रहता है ज्योग्राफी में ना मैंने कुछ एक चीज़ों पे ही फोकस रखा था, लाइक जैसे जिसमें ना जैसे ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं, जैसे मानसून वगैरह हो गया, ये हो गया, जैसे जैसे रिवर्स, एक रिवर्स तो सर कितना कुछ पूछते हैं, ठीक है, आप रिवर्स का पूरा वो चार्ट समझ लो एक बार अच्छे से।
हम्म। मानसून हो गया, रिवर वाला टॉपिक हो गया, हम्म। हम्म।
उसके बाद थोड़ा सा अपना जो इंडियन सिस्टम है, जैसे पेनिनसुलर, डेजर्ट, हिमालय के बारे में पढ़ लो आप, फिजियोग्राफी, हाँ फिजियोग्राफी के बारे में पढ़ लो, कुछ एक टॉपिक्स पे मैंने ध्यान दिया था जिनसे मैक्सिमम क्वेश्चन आते हैं सर।
फिजियोग्राफिक रीजन जो, हम्म। मतलब कहने का ये इनका कि आपको पढ़ना तो पड़ेगा और सब्जेक्ट वाइज आप ये कैटेगराइज कर लो कि कहाँ से नंबर ऑफ क्वेश्चंस सबसे ज़्यादा बनते हैं। उसका एक बार जब आप थ्योरी कंप्लीट कर लोगे, फिर अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लगाओगे तो फिर कॉन्फिडेंस ये भी बढ़ेगा कि टीचर के एक्सप्लेनेशन से पहले आप खुद आंसर कर रहे होगे कि इसका आंसर ये है।
सर बच्चे आजकल बहुत फॉलो कर रहे हैं, सिर्फ पीवाईक्यू पढ़ रहे हैं जीएस के लिए, और वो सबसे बुरा तरीका है जीएस को पढ़ने का, क्योंकि जीएस आपको पहले थ्योरी करनी ही चाहिए, तभी आपको पता चलेगा ओके ऐसे ऐसे क्वेश्चन पता ही नहीं चलेगा क्वेश्चन कहाँ से क्या बन रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
बाद लगेगा अच्छा एक अकबर पढ़ रहे हो सर फॉर एग्जांपल, आप अकबर से ही ना दस पीवाईक्यू मिल जाएंगे और फिर ग्यारहवा ऐसा होगा जो आपने कभी देखा ही नहीं होगा, उसके बारे में कभी पढ़ा ही नहीं होगा, वो नहीं होगा।
और वो फिर टिक होना नहीं है।
फिर
अच्छा, जब आप तैयारी कर रहे थे तो आपने कहा कि सारे नोट्स भी बनाए और हर एक सब्जेक्ट को आपने वहां से एनालिसिस किया कि भाई कहाँ से क्वेश्चंस ज़्यादा आ रहे हैं, उसके बाद में फिर आपने उसको पहले थ्योरी बहुत अच्छे से तैयार की।
थ्योरी की थी सब अच्छा से।
जैसा ज़्यादातर स्टूडेंट का, एसएससी के स्टूडेंट का ये मानना होता है कि हमारे पास ऑलरेडी इतने सब्जेक्ट होते हैं तो जीएस के लिए टाइम बचता ही नहीं है। आपको कभी ये नहीं लगा कि मेरे पास टाइम बहुत कम है तो मैं कैसे इतना सब कुछ तैयार करूं?
सर आप थोड़ा स्टडी ना टाइम ऑर्गेनाइजेशन स्मार्टली कर सकते हो, लेकिन आपको जीएस पढ़नी पड़ती है।
हम्म। हम्म।
मैं क्योंकि सर इंपॉर्टेंट है वो सब्जेक्ट है, उसके मार्क्स बनना है। चाहे मुझे तो ऐसा लगता है सर फॉर एग्जांपल मान लो कोई कह रहा है पॉलिटी से क्या ही आना है, पहले सिर्फ आर्टिकल्स के नंबर पूछे जाते थे कि आर्टिकल 317 में क्या है, 324 में इलेक्शन कमीशन है या नहीं है।
हम्म। हम्म।
अब अब थोड़ा डीप पूछने लग गया वो लोग कि इलेक्शन कमीशन में क्या क्या है।
हम्म।
भले उससे दो क्वेश्चन आ रहे हैं सर, वो दो क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। मेन्स में सर वो तीन नंबर का एक क्वेश्चन है, तो छः नंबर और छः नंबर सर मैं बता रहा हूँ, जिस बच्चे के 302 है उसके 308 हो रहे हैं, उसे बहुत अच्छी लोकेशन मिल सकती है, उसे बहुत अच्छी पोस्ट मिल सकती है। और शुरू में तो ऐसा लगता है सर ठीक है आप स्टार्टिंग कर रहे हो तो उस टाइम आपको जीएस की वैल्यू समझ नहीं आएगी, लेकिन जब आपको लिस्ट में नाम नहीं आ रहा होगा तब समझ आएगा कि जीएस कितनी इंपॉर्टेंट चीज़ है, तब समझ आएगा, तब लगेगा हाँ यार जीएस होनी चाहिए थी। जीएस में पता है सर लास्ट में क्या रहता है कि काश तीन नंबर और होते यार, ये हो जाता मेरा। सर वो जीएस कर लोगे सारी चीज़ें सही रहेंगी, आपको हर सब्जेक्ट पे पूरा ध्यान देना पड़ता है उस टाइम।
अच्छा, लास्ट क्वेश्चन और आपसे कि जैसे नंबर ऑफ सब्जेक्ट हैं, साइंस भी है, हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स, सारे सब्जेक्ट हैं, तो क्या ऐसा कुछ है आपके अकॉर्डिंग कि कुछ पर्टिकुलर सब्जेक्ट को तैयार करके स्कोर बढ़िया किया जा सकता है, या फिर ये कि सब्जेक्ट सारे ही पढ़ने हैं, उन सब्जेक्ट के कुछ स्पेसिफिक टॉपिक को पढ़कर बेहतर किया जा सकता है?
सर सब्जेक्ट सारे पढ़ने चाहिए क्योंकि अब चीज़ें ना बहुत डाइवर्स हो गई है।
हम्म।
स्टैटिक भी आ रहा है उसमें, स्टैटिक कितना सारा पार्ट प्ले करने लग गया, करंट अफेयर है, फिर उसके बाद जो स्टैटिक ये जो अपनी जीएस है पर्टिकुलर हिस्ट्री पॉलिटी ये सब भी है।
हाँ। हम्म।
तो सर आप कोई बच्चा सोचेगा मैं हिस्ट्री और ये सब स्किप कर देता हूँ और ये कर लेता हूँ, हो सकता है सर उस पेपर में एग्जामिनर का दिमाग आ रहा है कि पूरा हिस्ट्री और वही डाल दिया उसने, शिफ्ट चेंज हो गया, शिफ्ट चेंज होती है पूरा सब कुछ चेंज हो सकता है।
शिफ्ट चेंज होने पे क्वेश्चन चेंज हो। हम्म।
तो सर आपको सारा कुछ कवर करना पड़ता है, वो करना ही चाहिए। और ऐसा नहीं है कि मैं दो ये स्किप कर देता हूँ, दो जैसे मैं साइंस सोचो मैं साइंस स्किप कर देता हूँ, फॉर एग्जाम्पल आर्ट का स्टूडेंट है वो सोचेगा मुझे साइंस समझ नहीं आ रही है तो मैं साइंस स्किप कर देता हूँ, सर वो अपने मार्क्स खो रहा है। करना चाहिए
और फिर ये भी है कि आप मान के चलो इन्होंने जैसे सीपीओ का एग्जाम दिया, सीजीएल का एग्जाम दे, ये कई बार दे चुके हैं, सीडीएस का एग्जाम कई बार दे चुके हैं, तो जैसा अभी अभिषेक सर ने भी कहा कि जब एग्जाम चेंज होता है कई बार ऐसा होता है कि किसी शिफ्ट में कौन सा सब्जेक्ट ज़्यादा हो गया, अगली शिफ्ट में कोई दूसरा ज़्यादा आ गया। तो ओवरऑल कहने का मतलब ये है, इनका भी कहने का यही है और हम भी क्लासेस में यही समझाते हैं कि आप अगर एक जीएस स्पेशल बैच ज्वाइन कर रहे हो तो तसल्ली से उसको कंप्लीट करो। आप जब आपके पास पूरा डेटा होगा, आपके पास नॉलेज होगी उस सब्जेक्ट से रिलेटेड, टॉपिक से रिलेटेड, उसके बाद फिर आप जब क्वेश्चंस लगाओगे ना तो फिर चाहे बुक से लगाओ, कहीं से भी प्रैक्टिस करो, आपको कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा, आपको यह भी पता चलेगा कि कितने आप पानी में हो, मतलब कि कितना आपको और पढ़ने की जरूरत है, कितना आप पढ़ चुके हो। भाई असलियत तो तभी पता चलेगी ना।
बिल्कुल सर, जब थ्योरी आएगी सारा कुछ चीज़ें कवर होंगी। और सर जैसे आप कह रहे हो ना स्टडी, हाँ ये थोड़ा सा आप स्मार्ट वे कर सकते हो। जैसे कि मान लो मैं साइंस का स्टूडेंट नहीं हूँ, तो मैंने देखा केमिस्ट्री के इन इन चैप्टर से ही क्वेश्चन ज़्यादा बनते हैं।
हम्म।
आप एक बार को स्टार्टिंग में वो चीज़ कर सकते हो कि चलो ये ये चैप्टर कवर कर लेता हूँ, लेकिन आपको जो ही लगता है कि हाँ मेरा पेपर हो गया, मेरे पास टाइम है, आपको सबसे पहले जो आपने चैप्टर छोड़े थे उनको कवर करना चाहिए, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, स्किप नहीं करना चाहिए चीज़ें कुछ भी।
मतलब टाइम मैनेज करो जैसे भी कर सकते हो, लेकिन पढ़ो सारी चीज़ें, है ना, नॉलेज के लिए पढ़ो।
पढ़ो सर, बिल्कुल, हाँ जी सर।
और जीएस में तो फिर नॉलेज भी तो इंप्रूव होती है।
सर नॉलेज इंप्रूव होती है, लेकिन आप एग्जाम दे रहे हो ना तो आपको ये रहना चाहिए हाँ मुझे एग्जाम क्लियर करना है। आप नॉलेज के लिए सर कभी बाद में पढ़ लो, कोई इशू नहीं है, लेकिन एग्जाम के लिए सर मैं हमेशा ना एग्जाम को एग्जाम की तरह देखता हूँ।
हम्म। हम्म।
आप एग्जाम क्लियर कर रहे हो, उसमें अच्छा ये ये सिलेबस है और आपको ये कवर करना है, सिंपल है।
नॉलेज का मतलब मेरा ये था कि जब आप किसी भी सब्जेक्ट को पढ़ते हो तो उससे एग्जाम के लिए तो आप पढ़ ही रहे हो। अगर वैसे देखा जाए तो नॉलेज भी इंप्रूव हो रही है जीएस जैसे सब्जेक्ट में आपकी, जो एक व्यवहारिक ज्ञान जिसको हम बोल देते हैं, और आपके एग्जाम के लिए नंबर ऑफ क्वेश्चंस भी रेडी हो ही रहे हैं।
हाँ वो तो ये बिल्कुल है सर। जैसे सर जैसे पहले बारिश आती है ना तो समझ नहीं आता है कि मानसून क्यों हो रहा है, लेकिन अब पता है मानसून है और ये इस वजह से हो रहा है, ये फिनोमेना इसके पीछे काम कर रहा है। फॉर एग्जांपल लू चलती है तो मम्मी बोलती है लू चलने लगी है, पर अब पता है कि ओके इनको एक पर्टिकुलर हॉट विंड ऐसे कुछ बोला जाता है, ये टर्म है और ये अदर कंट्रीज में भी होता है और ये ड्यू टू पर्टिकुलर रीजंस है, ऐसा नहीं है कि ऐसे ही कुछ चलने लग गया, गर्मी हो गई तो लू आएगी।
कई बार जब हम छोटे होते थे तो माइंड में क्वेश्चन आता था कि हवा बन कहाँ से रही है, है ना।
हाँ हाँ सब कुछ, हाँ सब कुछ अब समझ
अब समझ में आता होगा प्रेशर डिफरेंस क्रिएट हो रहा है। और रिसेंटली अभी दुबई में हाय तो हवा मची पड़ी है, आपने देखा होगा, फ्लड आ रखा है, क्लाउड सीडिंग चल रहा है, क्लाउड सीडिंग चल रहा है वहाँ पे।
हाँ सर वो क्लाउड सीडिंग की थी, क्लाउड सीडिंग की थी क्योंकि टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हो गया था वहाँ पे।
क्लाउड सीडिंग की वजह से मतलब प्रकृति के साथ छेड़छाड़ कर रहे हैं, उसका झेलने को मिल ही रहा है। बहुत अच्छी बात बताई इन्होंने, व्यवहारिक ज्ञान में भी आपके में भाई कहीं ना कहीं आपको चीज़ें पता है कि आपके आसपास एनवायरनमेंट में क्या चल रहा है, है ना। और थ्योरी तो आपको करनी ही पड़ेगी, और ऐसे ही नहीं आप लोगों के लिए लगातार बैच लाया जाता है जीएस स्पेशल का, आप लोगों की थ्योरी को बहुत बेहतर बनाने के लिए। तो बहुत अच्छा लगा सनी आपसे मिलकर, और आपने एक ऐसी बात बताई जो कहीं ना कहीं आइडियोलॉजी हमारी पूरी टीम के साथ आपकी मैच हो रही है, क्योंकि हमारा शुरू से फोकस रहा है कि हम स्टूडेंट को सिस्टमेटिक वे में वो नॉलेज प्रोवाइड कराएं कि उसके बाद में फिर वो किसी भी एग्जाम का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाने बैठे उसके क्वेश्चन टिक हो जाएं। तो बहुत बहुत धन्यवाद।
सनी भाई बहुत बहुत धन्यवाद यार आपका यहाँ पे आने के लिए सबसे पहले तो, और हम लोगों से मिले आप। वैसे तो आप शायद हमसे पाँच साल पहले पढ़े होंगे, लेकिन आपसे मिल के ना हमें खुद वो पाँच साल पुरानी जो यादें थी ना वो ताज़ा हो गई, जब हम लोग ऑफलाइन पढ़ाया करते थे, प्रूडेंस में भागा दौड़ी करके पहुंचा करते थे क्लास में, तो हमें भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। और स्पेशली जब आपने मेरे को नोट्स दिखाए ना, तो फिर मेरे को याद आया इन नोट्स को देख के कि हाँ मैं पाँच साल पहले ऐसे शुरू करता था पढ़ाना और ये सब चीज़ें करवाता था, तो बड़ा अच्छा लगा यार। और सबसे पहले तो भाई आप सब लोगों को, आपके पूरे परिवार को बहुत बहुत मुबारकबाद हमारी तरफ से। रैंक तीन लेके आए हो आप, अब आपका अगला टारगेट क्या है?
Thank you sir. सर अभी मेरा सीजीएल ही रहेगा।
सी जी एल 2024 आप फोकस कर रहे हो, तो फिर हम पूरी उम्मीद करें कि इस बारी आप टॉपर होने वाले हो, रैंक वन आपका आने वाला है।
हाँ जी सर। सर कोशिश रहेगी भगवान के हाथों में होता है।
बिल्कुल कोशिश आपको करनी है और हम पूरी उम्मीद करते हैं आपसे कि जब आप अगली बार हमसे मिलें और हमारी मुलाकात हो तो आप रैंक वन के साथ आएँ और इसी तरीके से आप हमसे अपने एक्सपीरियंस शेयर करें। आपसे बात करके भी हमें ऐसा लग रहा है और आपकी जो जिस तरीके से जवाब दे रहे हो ना, उससे साफ पता चल रहा है कि आपने स्टडीज़ को पिछले पाँच साल दिए हैं। क्योंकि सिंपल सी बात है, जब हम स्टडीज़ करते हैं, जब हम पढ़ाई करते हैं, चाहे वो कुछ भी सब्जेक्ट हो, चाहे वो जीएस का हो, चाहे वो कोई भी हो, लेकिन वो कहीं ना कहीं हमारे पर्सनैलिटी डेवलपमेंट में भी काम आता है। और जब आप अब एक नए रोल में पहुंच जाओगे, जब आप जॉब करने लगोगे, जब आप एक जिम्मेदार नागरिक की तरह काम करने लगोगे, तो आपको और ज़्यादा पता चलेगा कि यार जो मैंने पढ़ाई की थी, जो मैंने ज्ञान हासिल किया था, वो मैं लाइफ में कई जगह पर इम्प्लीमेंट कर सकता हूँ। तो बहुत बहुत धन्यवाद मेरे भाई, best wishes for your future, और जल्दी मुलाकात होगी आपसे।
Thank you sir.
Okay.